हम बाजार में जाते हैं तो हमें परेशान किया जाता है, टावर पे परेशान किया जाता है। टावर पे ऐसा किया जाता है जैसे हम कुछ पाकिस्तान से आ गए हो या किसी बहुत बड़े क्रिमिनल हो, ऐसे परेशान किया जाते हैं। सीधे गाड़ी पे बैठते हैं, बोलते हैं चलिए थाना में। थाना में जाने के बाद कहते हैं आपका ये चीज़ नहीं है, आपका वो चीज़ नहीं है, आपको 50,000 रुपया फाइन है, 25,000 रुपया फाइन है। अब बताइए, जो दिन भर चला करके मेहनत करते हैं उनको किस्त भरने के लिए पैसा नहीं होता है। किस्त भरने के लिए वो अपना घर परिवार कैसे चला रहे हैं, वो गाड़ी वाले से पूछे जो ये चीज़ की परेशानी में कर रहे हैं आदमी को। डीजल गाड़ी बाजार में नहीं चलेगा, देहात में चले, स्टेशन बाजार में, हॉस्पिटल बाजार में, हर चीज़ बाजार में। हम बाजार में नहीं जाएंगे तो देहात में क्या कमाएंगे? वो गाड़ी वाले से पूछे। अब कहते हैं कि देहात में।
क्या आपकी गाड़ी का परमिट वगैरह सब रहती है?
जी सर, हम तो एक बात सर आपको बताना चाहते हैं मीडिया के माध्यम से, हम सर दिन भर में इतना मेहनत करने के बाद 500 रुपया कमाते हैं। हमको साल में हमको 20,000 रुपया का पेपर हम कहाँ से बनाएंगे?
पेपर आने के बावजूद।
पेपर आने के बाद अब ऐसा नहीं है कि आपके हाथ में 5 उंगली बराबर है। हमको एक पेपर कल फेल हो गया, एक पेपर परसों फेल हो गया, हम 500 रुपया डेली कमा रहे हैं। अब उसमें हमको प्रदूषण बनाना है, फिटनेस बनाना है और परमिट बनाना है, और
फिर आप चालकों के द्वारा क्या मुख्य मांगे क्या है?
हमारा मांग है कि ये गाड़ी चलने दिया जाए, गाड़ी चलने दिया जाए। ये नहीं कि आप बाजार में नहीं चलाइए, आप हम बाजार में नहीं चलाएंगे तो हम अपने घर में चलाएंगे। घर में मेरा कमाई होता तो हम बाजार में जाते।
अगर नहीं चलाने दिया अगर फिर भी आप क्या करेंगे उसके अंदर?
उसके स्तर पे हमको, उसके स्तर पे गाड़ी आप सरकार ले ले, उसके बदले में हमको आप बोलते हैं ना सीएनजी चलाइए, टोटो चलाइए, हमें ये गाड़ी लेकर के आप हमें सीएनजी दीजिए, फ्री में दीजिए। हमको सुनिए, हमको 6 लाख 7 लाख 8 लाख का हमको औकात नहीं है गाड़ी हमको जब किस्त भरने का औकात नहीं है तो हम 10 लाख का 5 लाख का गाड़ी लेने का हमको औकात नहीं है।
क्या परिचय हुआ?
मेरा नाम मोहम्मद ताजुद्दीन, थाना मुसहरी, घर बंकुल छपरा।
इनकलाब जिंदाबाद। डीजल गाड़ी पर चलाने वाला प्रतिबंध वापस लो, डीजल गाड़ी पर चलाने का प्रतिबंध वापस लो। जिंदाबाद। गारंटी हम लोग करेंगे कि 23 तारीख को आज प्रदर्शन नहीं है। आज मैंने कही कि डीजल गाड़ी जो ऑटो है, मैंने थ्री व्हीलर, इसको चलाने पर सरकार ने प्रतिबंध लगा दिया है। जैसा कि ऑटो चालक लोगों के साथ बड़े पैमाने पर प्रशासन के द्वारा बदतमीजी की जा रही है, उन गाड़ी को पकड़ा जा रहा है, पकड़ करके थाने में ले जाया जा रहा है। आज बैठक हुई है All India Central Council of Trade Union एक्टू के नेतृत्व में, ये मैंने कही कि बैठक हुई है और ये कही कि डिमांड हम लोगों ने सरकार से तय किया सरकार से हमने मांग किया कि सबसे पहली बात कि आप डीजल गाड़ी को बंद करने की जो आपने फरमान जारी किया है, तो जितने जो ऑटो चालक हैं, जितने भी डीजल की गाड़ी है, उस गाड़ी को आप उचित कीमत दें और चालक को नए गाड़ी को बहाल करें। दूसरा कि ये चालक जब रोड में चल रहे हैं, इसके साथ पुलिस जो है बड़े पैमाने पर बदतमीजी कर रहा है और नाजायज़ तरीके से प्रशासन ने पैसा वसूला जा रहा है, ऑटो रिक्शा को पकड़ करके थाना में ले जाया जा रहा है और उनसे पैसा वसूली जा रही है। इस पर प्रतिबंध लगे। तीसरी नंबर बात कि अगर आप इसको बंद करने की जब बात कर रहे हैं तो ये ऑटो संघ को या तो इनको आप मन के ही कि चलाने के लिए दूसरी गाड़ी दे, अन्यथा इनके अस्थायी कोई रोजगार की व्यवस्था, नौकरी की व्यवस्था की जाए। और इस सवाल को लेकर के हम लोगों ने आज तय किया है कि पहला जिलाधिकारी Muzaffarpur के समक्ष 23 अगस्त को विशाल धरना के माध्यम से हम Bihar सरकार को अपने मांग पत्र सौंपेंगे और हम मांग करेंगे कि इस बने ऑटो चलाने वाले तमाम लोगों को अस्थायी मैंने क्या कहते कि रोजगार की व्यवस्था करें और इनको जो मैंने क्या कहते कि गाड़ी में जो कीमत लगी हुई है, जो गाड़ी का दाम है, उचित दाम सरकार उचित दाम को लगा करके नए गाड़ी को बहाल करे।
अपना परिचय क्या हुआ?
मेरा नाम हुआ शत्रुघ्न सहनी, भाकपा माले जिला कमेटी सदस्य, खेत मजदूर सभा के राज्य माने कार्यकारी सचिव।
Crime sachkhabar जो आपको दिखाता है सच का आईना।